Hi everyone, welcome to maths easy. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम area related to circle की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे। लास्ट वीडियो में हमने पार्ट्स ऑफ सर्कल डिस्कस किए थे और एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन कंप्लीट की थी। आज हम इसके आगे बढ़ेंगे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दो इम्पॉर्टेंट फॉर्मूले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, आपको इन फॉर्मूलों को समझने के पहले सर्कल के पार्ट्स आने चाहिए, लेकिन इन केस आप नहीं जानते हैं तो चलिए मैं इसे रिवाइज करवा देती हूँ कि सर्कल के पार्ट्स क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एरिया ऑफ सेक्टर की। सपोज ये कोई सर्कल है, राइट? सर्कल का सेंटर है ओ, तो ये क्या है? ये है सर्कल की रेडियस, और ये क्या है? ये भी सर्कल की रेडियस है। और ये पूरा जो पार्ट है, आपको सर्कुलर पार्ट दिख रहा है, जैसे कि ये पार्ट, ये ये पार्ट हम ले लेते हैं, इसे क्या कहते हैं? This is called arc of the circle. अब इमेजिन कीजिए कि मैं एक पर्टिकुलर रीजन की बात कर रही हूँ, region enclosed by two radii of the circle and corresponding arc. Corresponding arc का मतलब टू रेडियाई एंड आर्क के बीच का जो रीजन होता है, मतलब हम बात कर रहे हैं इस रीजन की। तो ये जो रीजन है, इस रीजन ने क्या किया है, सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। ये जो छोटा सा शेडेड रीजन दिख रहा है, this is called minor minor sector. तो एक्चुअली सेक्टर कौन सा पार्ट होता है? Sector is a region enclosed by two radii and corresponding arc. Arc और रेडियस के बीच का जो रीजन होता है उसे कहते हैं सेक्टर। जब भी हम पिज़्ज़ा खाने जाते हैं तो सर्कुलर पिज़्ज़ा का जो पार्ट हम निकालते हैं वो क्या होता है? वो एक सेक्टर होता है, यानी कि माइनर सेक्टर होता है। Now look at this circle. ये एक सर्कल दिख रहा है आपको, तो ये देखिए इस सर्कल से मैंने ये माइनर सेक्टर निकाल लिया है। तो किस तरह का दिखेगा ये? This is exactly like pizza. जब हम पिज़्ज़ा खाने जाते हैं तो यही स्लाइस निकालते हैं ना, तो कुल मिला के जो सेक्टर होता है that is nothing but the slice of pizza. तो माइनर सेक्टर आपको क्लियर हो गया। किसी सर्कल के दो सेक्टर होते हैं, एक माइनर सेक्टर और एक मेजर सेक्टर। अब मेजर सेक्टर की बात करते हैं। अब सपोज सर्कल में से मैंने ये सेक्टर निकाल लिया, माइनर सेक्टर। अब इमेजिन कीजिए कि किसी सर्कल से हमने माइनर सेक्टर निकाल लिया है, तो जो मेजर पार्ट दिखेगा वो क्या होगा? मेजर पार्ट कहलाएगा मेजर सेक्टर, यानी कि सर्कल के दो सेक्टर होते हैं। तो सेक्टर तो हमें समझ में आ गया कि sector is a region bounded by arc and radii of the circle. अब सवाल ये उठता है कि हमें सेक्टर का एरिया निकालना कैसे है।
Area of sector निकालने के लिए हमें एक फॉर्मूला जानना होगा। एक लास्ट वीडियो में एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला डिराइव किया था, लेकिन यहाँ हम रिवीजन वीडियो में सिर्फ एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला देखेंगे, डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, देखिए ये जो है ना, ये हमने ये बना लिया माइनर सेक्टर। ये अब इस एरिया को निकालने के लिए हमें एक एंगल की ज़रूरत पड़ेगी। कौन सा एंगल? ये जो दोनों रेडियाई है सर्कल की, ये सेंटर से एक एंगल बना रही है। सपोज ये एंगल थीटा है, angle A O B is equals to theta. तो क्या आप बता सकते हो कि इस एंगल का रिफ्लेक्स यानी कि रिफ्लेक्स पार्ट क्या होगा? अगर ये पार्ट थीटा है तो जो ऊपर का पार्ट है, बचा हुआ पार्ट है, वो उसका रिफ्लेक्स होगा। तो अगर हमने ए ओ बी को थीटा नाम दिया है तो रिफ्लेक्स यानी ये पार्ट, ये वाला part, this part is reflex of A O B. और ये कैसे निकलेगा? थ्री सिक्सटी माइनस थीटा। कैसे निकलता है? Three sixty minus theta. तो सबसे पहले आपको ये एंगल फाइंड करते आना चाहिए। अगर आपको मेजर सेक्टर का एरिया चाहिए तो आपको वो रिफ्लेक्स एंगल यानी ये एंगल मालूम होना चाहिए, और अगर आपको माइनर सेक्टर का एरिया चाहिए तो आपको ये एंगल मालूम होना चाहिए। यानी कि अगर हम एरिया ऑफ सेक्टर निकालना चाहते हैं तो हमें ये एंगल मालूम होना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब हम आते हैं एरिया ऑफ सेक्टर के फॉर्मूले में। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ एरिया ऑफ माइनर सेक्टर क्या होता है। माइनर सेक्टर का एरिया होगा ये angle theta, theta upon complete angle कितना होता है? थ्री सिक्सटी। ये कंप्लीट एंगल थ्री सिक्सटी होता है, तो theta upon three sixty into what is area of circle, पूरे सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे हमें लिखना है पाई आर स्क्वायर. तो ये फॉर्मूला तो देखिए आपको देखते ही याद हो जाएगा। How to memorize this formula. Area of sector अगर थीटा है तो theta upon complete angle is three sixty into circle का एरिया जो कि होता है पाई आर स्क्वायर, राइट। अब बात करते हैं एरिया ऑफ मेजर सेक्टर की। एरिया ऑफ मेजर सेक्टर यानी हमें इस सेक्टर का एरिया निकालना है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे reflex reflex angle theta upon three sixty into pi r square. यानी कि फॉर्मूला थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी ही है, बट यहाँ पे मैंने रिफ्लेक्स इसलिए लिख लिया है ताकि आप ये एंगल फाइंड करो और upon three sixty into pi r square. वैसे एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकालने का एक और फॉर्मूला है, कौन सा, कि अगर आप पूरे सर्कल का एरिया में से अगर आप पूरे सर्कल के एरिया में से माइनर सेक्टर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दें तो किसका मिल जाएगा, मेजर सेक्टर का एरिया आ जाएगा। तो सर्कल का area minus theta upon three sixty into pi r square. आप चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो, लेकिन ये मेथड थोड़ी सी लेंदी होती है, इसलिए हम लोग डायरेक्ट क्या करेंगे, अगर मेजर सेक्टर का एरिया चाहिए आपको तो रिफ्लेक्स एंगल निकाल लो, reflex angle divided by three sixty into pi r square, right. तो ये है हमारे एरिया ऑफ सेक्टर। चलिए अब बात करते हैं सेगमेंट की। ये सेगमेंट क्या होता है, आप देख सकते हैं कि मैंने सर्कल के दो पार्ट बना के रखे हैं। अगर इस सर्कल की हम आपसे कॉर्ड पूछें तो सर्कल की ए बी क्या है, कॉर्ड। कॉर्ड सरकमफ्रेंस पे कोई भी दो पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन होती है, तो ये सर्कल की कॉर्ड है। अब एक ऐसा part, the region enclosed by arc and chord of the circle is called segment. तो ये जो पार्ट है ये किससे बाउंडेड है, आर्क और कॉर्ड से, तो ये है इसका सेगमेंट। तो चूंकि इस इसमें इस सेगमेंट ने सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ये छोटा सा पार्ट दिख रहा है आपको, तो this is called minor segment, और ये जो ऊपर का पार्ट है ये है मेजर सेगमेंट। तो इस तरह से बिल्कुल सेक्टर की तरह सेगमेंट भी दो तरह के होते हैं, major segment and minor segment. तो हम लोग इसको ऐसे डिफाइन करते हैं कर सकते हैं, area enclosed by chord and corresponding arc of circle is called segment. अब सवाल ये उठता है कि इसका एरिया हमें कैसे निकालना है। हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये रेडियस है, ये भी रेडियस है। अब इमेजिन करिए ये एंगल हमें पता है, this angle is theta, तो क्या आप ये पार्ट निकाल सकते हो? ये जो पार्ट है ये क्या है, ये तो सेक्टर है। तो अगर सेक्टर का एरिया में से आपको एक ट्रायंगल ऊपर दिख रहा है, उसके एरिया को हम लोग कर दें माइनस, तो हमें सेगमेंट का एरिया मिल जाता है। ये है एरिया ऑफ सेगमेंट का formula. Area of segment is equal to area of sector minus area of triangle. Triangle कई बार इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा या कई बार हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन रहेगी जिससे हम इसका एरिया निकाल पाएंगे। तो एरिया ऑफ सेगमेंट का ऐसे निकालते हैं। अब एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट कैसे निकालते हैं? एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट के लिए पहले आप एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट निकालेंगे और उसको पूरे सर्कल के एरिया में से माइनस कर देंगे। तो हम लोग कह सकते हैं एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट। तो ये वो फॉर्मूला है जो हम लोग सेगमेंट के एरिया को फाइंड करने में यूज़ करने हैं। हमने जो अभी दो फॉर्मूले पढ़े हैं हमारी N C E R T exercise twelve point two उन्हीं पे बेस्ड है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है मैंने, find the area of sector of a circle if theta is equal to sixty degree, radius six centimetre और पाई हमें ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है। तो ये डायग्राम है, हमें इस सेक्टर का एरिया फाइंड करना है।
पहले हमने लिख लिया formula theta upon three sixty into pi r square. तो थीटा क्या है हमारा, सिक्सटी डिग्री है। Sixty degree upon three sixty into pi हमें लेना है ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर यानी कि रेडियस सिक्स है तो सिक्स का स्क्वायर यानी कि सिक्स इंटू सिक्स। अब यहाँ से देखिए सिक्स जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स वन ज़ा सिक्स एंड सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये एक सिक्स आया और ये जो सिक्स है ये इस सिक्स से कैंसिल, तो हमारे पास सिर्फ बचेगा क्या, twenty two by seven multiplied by six. और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स इंटू ट्वेंटी टू यानी कि one thirty two, one thirty two upon seven. अब एरिया है तो हमें क्या लिखना है, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो area of sector in first question आ रहा है one thirty two by seven centimetre square. तो एरिया ऑफ सेक्टर निकालने के लिए हमें दो वैल्यूज़ की ज़रूरत होती है, एक तो है थीटा और दूसरा रेडियस। तो जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है उसमें हमें सर्कल के क्वार्टर पार्ट का एरिया निकालना है। तो अगर सर्कल का क्वार्टर पार्ट देखा जाए तो ये भी तो एक सेक्टर ही होता है, लेकिन इसमें एंगल क्या होता है, नाइन्टी डिग्री होता है। तो थीटा हमारा नाइन्टी डिग्री है, क्योंकि अब आप सोचोगे कि क्यों, क्योंकि देखिए कंप्लीट पार्ट जो है थ्री सिक्सटी है और क्वार्टर पार्ट मतलब एरिया के चार इक्वल पार्ट। तो अगर हम थ्री सिक्सटी को फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, three sixty divided by four, यानी कि हमारा जो एंगल होगा theta is equals to total complete angle में हमें फोर से डिवाइड करना है, तो कितना आ जाएगा हमारा थीटा, नाइन्टी आ जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन में, सेकंड क्वेश्चन में हमें थीटा तो नाइन्टी मिल गया है, लेकिन रेडियस नहीं मालूम है, हमें रेडियस पहले इसमें फाइंड करनी होगी। तो यहाँ पे हमें एक हिंट दिया है कि जो सर्कल की सरकमफरेंस है वो ट्वेंटी टू है। सरकमफरेंस सर्कल की क्या होती है, two pi r, two pi r equals to twenty two. अब यहाँ से आप निकाल लो रेडियस, यहाँ से आप रेडियस निकाल लो, तो two into twenty two by seven into radius is equals to कितना आ जाएगा, ट्वेंटी टू। तो अब आप देखिए आर को यहाँ रखो, बाकी सारे टर्म्स को आप उधर ट्रांसफ़र कर दो, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू इंटू सेवन ऊपर जाएगा और जो ये दो टर्म्स हैं टू और ट्वेंटी टू ये नीचे आएंगे। तो अभी क्या होगा, ये ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कैंसिल, यानी कि ये जो दो टर्म है ये कैंसिल हो जाएगा, कितना आएगा सेवन बाई टू। तो रेडियस आ जाती है यहाँ पे सेवन बाई टू सेंटीमीटर, हमारी रेडियस आ चुकी है सेवन बाई टू सेंटीमीटर। अब जैसे ही हमें रेडियस मिलती है, हमें थीटा तो पहले ही मालूम था, हम सीधे लिखेंगे area of sector is equals to theta है ninety upon three sixty into pi is twenty two by seven और रेडियस हमारी क्या आई है seven by two into seven by two. तो अब हम इसे कर लेते हैं सॉल्व, तो नाइन्टी और थ्री सिक्सटी आ जाएगा वन बाई फोर, जीरो से जीरो कैंसिल और nine by thirty six is one by four. अब देखिए ये टू वन ज़ा टू और टू ये इलेवन है ना, तो ये eleven into seven upon two.
तो कितना आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा आपका eleven into seven upon two. अब इसे भी अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो eleven into seven seventy seven upon four two ज़ा एट सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस क्वेश्चन में एरिया ऑफ सेक्टर आता है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री में एक क्लॉक है, circular clock. Clock is example of circle. तो इसमें हमें बताना है कि इस क्लॉक में जो मिनट हैंड होती है, मिनट हैंड पाँच मिनट तक चलने में कितना एरिया कवर करती है, area swept by minute hands in five minute. तो यानी कि ये मैंने बना रखा है फाइव मिनट, यानी मान लीजिए कि यहाँ से यहाँ तक आने में वो कितना एरिया कवर करेगी, हमें ये निकालना है। तो यहाँ पे जो क्लॉक है उसकी रेडियस इन्होंने दे के रखी है, रेडियस यहाँ पे दी हुई है फोर्टीन सेंटीमीटर। हमें रेडियस और एंगल ही तो चाहिए है, लेकिन यहाँ एंगल मालूम नहीं है। हमें एंगल निकालना है कि पाँच मिनट तक जाने में, पाँच मिनट के डिस्टेंस कवर करने में वो कितना एंगल बनाएगी। हमें सिर्फ एक बात पता है कि जो कंप्लीट एंगल, पूरा चक्कर लगाने में कोई भी जो मिनट हैंड या आर हैंड होती है वो हमेशा थ्री सिक्सटी डिग्री का एंगल बनाती है। तो हम उसी की हेल्प से पाँच मिनट में बनाया हुआ एंगल निकालेंगे। Angle swept by minute hand in sixty minute, पूरा एक चक्कर लगाने में वो सिक्सटी मिनट कवर करती है मिनट हैंड, तो सिक्सटी मिनट में थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल बनाती है। लेकिन हमें कितने में निकालना है, फाइव में। तो अगर कोई बोले कि एक मिनट में कितना एंगल बनता है, अगर सिक्सटी मिनट में थ्री सिक्सटी बनता है तो एक मिनट में बनेगा थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी, तो फिर फाइव मिनट्स में कितना बनेगा, angle swept in five minute is equal to five into three sixty divided by sixty, तो कितना हो जाएगा, ये इससे कैंसिल, सिक्स, ये आ जाएगा six, six into five thirty, thirty degree का एंगल बन रहा है। ये हमें पता चल गया कि this angle is thirty degree, यानी हमें थीटा मालूम चल गया है, theta is equal to thirty degree, और रेडियस तो हमें पहले से ही पता थी। तो अब हम सीधे लिख देंगे एरिया ऑफ सेक्टर या area swept by minute hand, swept by minute hand, minute hand in five in five minutes कितना हो जाएगा, theta by three sixty into pi r square. Theta हमारा थर्टी डिग्री है तो thirty degree upon three sixty into pi, यानी कि twenty two by seven into radius, और रेडियस कितनी है फोर्टीन, तो यहाँ आ जाएगा फोर्टीन का स्क्वायर। आप इसे लिख सकते हो, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व, तो कितना आएगा कैंसिल होने पे one upon twelve into twenty two by seven into fourteen into fourteen.
अब ये इससे कैंसिल, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और यहाँ से टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और ये टू पूरा कट जाएगा। अब कितना आएगा, और ये टू से फिर कैंसिल, टू थ्री ज़ा एंड टू सेवन ज़ा, तो ऊपर बचा क्या है twenty two into seven upon three, यानी कि ये आ रहा है ट्वेंटी टू इंटू सेवन आता है one fifty four upon three centimetre square. चूँकि एरिया है इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एरिया आ रहा है one fifty four upon three centimetre square. अब हम बढ़ते हैं फोर्थ क्वेश्चन की ओर। फोर्थ क्वेश्चन मैं आपको दो मेथड से बताऊंगी। बेसिकली फोर्थ क्वेश्चन में एरिया ऑफ segment का यूज़ किया गया है और एक एरिया ऑफ segment हम लोग एक और फॉर्मूले से यूज़ करते हैं जो कई बार बहुत आसान हो जाता है। तो चलिए पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। क्वेश्चन में हमें एक सर्कल दिया है और सर्कल की एक कॉर्ड है, सपोज वो कॉर्ड ए बी है। अब ये है ए, तो ये कॉर्ड ए बी है और सर्कल की रेडियस टेन सेंटीमीटर दी हुई है, यानी ये भी टेन है और ये भी टेन है। ये जो कॉर्ड है वो सेंटर से राइट एंगल बनाती है, यानी कि जो एंगल थीटा जिसे अपन मानते हैं वो यहाँ पे नाइन्टी डिग्री दिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेगमेंट का एरिया निकालेंगे, ऑफ माइनर सेगमेंट। तो एरिया ऑफ segment हम पहले फर्स्ट मेथड से निकालेंगे। तो फर्स्ट मेथड क्या है, वही थीटा बाई थ्री सिक्सटी। तो ये हो जाएगा थीटा, यानी कितना है थीटा, तो यहाँ पे नाइन्टी है, upon three sixty into pi r square. यहाँ इस क्वेश्चन में पाई बोला है थ्री पॉइंट वन फोर लेने को, तो हम पाई ले लेंगे three point one four into radius का square. What is the radius of the circle, ten, तो टेन इंटू टेन। किसका एरिया आ गया है, ये सेक्टर का एरिया आ गया है। सेक्टर का एरिया में से हम लोग को माइनस करना है किसका एरिया, ट्राइंगल का एरिया। अब ये ट्राइंगल का एरिया हमें कैसे मिलेगा, अगर ट्राइंगल राइट ट्राइंगल है तो हाफ बेस इंटू हाइट से हो जाता है। ये नाइन्टी डिग्री यहाँ पे बन रहा है तो बेस ये है और हाइट ये है, बेस और हाइट दोनों टेन टेन सेंटीमीटर। तो यहाँ पे एरिया ऑफ ट्राइंगल आ जाएगा half into base into height. समझ रहे हो? तो सबसे पहले हम इस फॉर्मूले को लिखेंगे। फॉर्मूला लिखने के बाद हम ये कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए नाइन्टी और three sixty, one by four आ जाएगा, वन बाई फोर और hundred ten into ten hundred आएगा। हंड्रेड का जब थ्री पॉइंट वन फोर से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री हंड्रेड फोर्टीन आएगा, minus ten into ten hundred, hundred by two यानी कि फिफ्टी। तो ये आ जा रहा है three hundred fourteen by four minus fifty.
ठीक है। तो अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा थ्री फोर्टीन माइनस ये, इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो ये फोर एल सी एम आ जाएगा, फोर एल सी एम और फोर का मल्टीप्लाई इससे, तो ये हो जाएगा four into fifty two hundred, three hundred fourteen minus two hundred upon hundred fourteen upon four. हम इसे टू से कैंसिल कर देंगे, टू फाइव ज़ा टेन और ये आ जाएगा टू सेवन ज़ा फोर्टीन और टू टू ज़ा four, fifty seven upon fifty seven upon two. तो यहाँ पे हमें एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट मिल चुका है twenty eight point five centimetre. अच्छा, अब मैं आपको बोल रही थी कि एरिया ऑफ सेगमेंट हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। एरिया ऑफ सेगमेंट का एक और फॉर्मूला है, इसमें क्या करते हैं, theta upon three sixty pi r square, यानी एरिया ऑफ सेक्टर में से माइनस करते हैं r square sine theta by two. अब जो सेकेंड मेथड है उसमें जो फर्स्ट पार्ट होता है वो तो सेम रहता है, theta upon three sixty pi r square वही रहेगा, तो ये आएगा इतना फर्स्ट पार्ट वही रहेगा जो पिछली बार अपन को मिला था। और सेकेंड पार्ट में क्या होता है, r square by two sine theta, इस फॉर्मूले को आप याद कर लेना, r square by two into sine theta. What is r, ten, तो टेन का स्क्वायर इंटू साइन थीटा। अब ये थीटा क्या होगा, थीटा ये ninety, sine ninety degree upon two. तो ये जो पार्ट है जो पिछली बार आया था वही होगा, three hundred fourteen by four minus sine ninety कितना होता है वन, तो साइन नाइन्टी वन, तो ये पूरा पार्ट वन हो जाएगा, और ten square hundred, hundred by two fifty, आप देख सकते हो कि वही आ गया जो पिछली बार आया था। तो three hundred fourteen by minus fifty, और ये भी वही आएगा जो पिछली बार आया था, that is fifty seven by two, यानी कि ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। तो आप चाहो तो सेगमेंट का एरिया ऐसे निकालो या फिर आप ट्रेडिशनल मेथड से निकालो, आपकी चॉइस। तो area of major segment, area of major segment कैसे आएगा, ये जो पार्ट है ना, इसको पार्ट को छोड़ के जो ऊपर का पार्ट दिख रहा है, तो ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि area of circle minus area of minor segment, ये होता है formula area of minor segment. तो हम इसको रख देते हैं, एरिया ऑफ सर्कल क्या होगा, पाई इंटू are square, यानी कि ten square minus area of minor segment हमने जस्ट अभी निकाला है, कितना आया था, आया था ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, तो three hundred fourteen minus twenty eight point five, twenty five point five centimetre square. तो this is area of major segment. तो इस तरह से हम लोग सेगमेंट और सेक्टर का एरिया निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग वन से लेकर फोर तक के क्वेश्चन ही कवर करेंगे और अगले वीडियो में हम लोग इसके आगे बढ़ेंगे। Thank you for watching.